Hello students and welcome back to your own channel Singh creation education. और आज इस वीडियो के साथ हम शुरू करने वाले हैं आगाज neet 2022 MCQ series का। neet 2022 के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए सीरीज़ बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इस सीरीज़ के ज़रिए मैं आपकी Complete Biology revision करवाने वाली हूँ, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन में, आपकी कंप्लीट तैयारी में इम्प्रूवमेंट ज़रूर होगी, आपके मार्क्स ज़रूर इंक्रीज़ होंगे। कई ऐसे बच्चे हैं जो मॉक टेस्ट के बाद डिमोटिवेट हो जाते हैं, लेकिन उनको डिमोटिवेट होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, बल्कि उनको उस चीज़ से एक सबक लेने की ज़रूरत है कि उनकी तैयारी में, उनकी प्रिपरेशन में कहीं ना कहीं कोई कमी है, जिसे उन्हें और ज़्यादा एमसीक्यू और ज़्यादा अपने कंसेप्ट्स क्लियर करके पूरी करना चाहिए। तो उसी चीज़ का एक मोटिव लेकर मैंने अब ये सीरीज़ जो है स्टार्ट की है। आपको मेरे साथ इस पूरी सीरीज़ को देखना है, इसी की वजह से आप लोगों का स्कोर ज़रूर इंप्रूव होगा, ट्रस्ट मी। सिर्फ एक चीज़ कहना चाहूँगी, अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ नीचे सब्सक्राइब का जो बटन है उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो, और वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। पूरी वीडियो को ज़रूर देखें, उसके बाद आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में अपने रिव्यूज़ ज़रूर बताएँ कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, ईजी, मॉडरेट या डिफिकल्ट। अपना स्कोर भी प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना, इससे मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी ये जानने में कि आखिर बच्चे कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। उसी के अकॉर्डिंग फिर मैं नेक्स्ट वीडियो जो होगी वो भी लेकर के आऊँगी। ये हमारी फर्स्ट वीडियो होने वाली है। अब आपको डेली इस तरीके की एमसीक्यू रिवीजन वीडियो मिलने वाली है, because NEET का एग्जामिनेशन होने में ज़्यादा वक्त नहीं बचा है, और अभी भी अगर आप स्टार्ट करते हो ना अपनी प्रिपरेशन को अच्छे से, तो आप ज़रूर NEET को क्रैक कर लोगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो गाइस देखो, पहला क्वेश्चन जब हम देख रहे हैं, which is less general in characters as compare to genus. This is a very simple question. I know आप लोगों ने क्वेश्चन आधा पढ़ा होगा, उससे पहले आपको सही आंसर पता होगा, that's very good. लेकिन एक अच्छे स्टूडेंट की क्वालिटी क्या होती है कि चाहे उसको आंसर पता हो फिर भी आपको एक बार कंप्लीट क्वेश्चन पढ़ना है, चारों ऑप्शन पढ़ने हैं, then आपको सही आंसर पे टिक लगाना है। तो जल्दी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ कौन सा आंसर सही होगा। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर डी, सबसे लेस जनरल जो कैरेक्टर्स हैं एज कंपेयर टू जीनस वो आपको किस में मिलेंगे, स्पीशीज में। स्पीशीज के बाद क्या होता है, जीनस आएगा। ठीक है, चलो, which one of the following is wrong for fungi. Fungi के लिए इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है? जल्दी से ऑप्शंस पढ़ो। क्या दोनों यूनिसेलुलर होते हैं, मल्टीसेलुलर भी होते हैं, क्या ये यूकैरियोटिक है, ऑल फंजाई सभी के पास एक सेलुलोसिक सेल वॉल होती है, या फिर हेटेरोट्रॉफिक होते हैं?
सिंपल, यहाँ पर जो यहाँ पर बताया हुआ है सभी फंजाई के पास जो है सेल्यूलोज की सेल वॉल होती है, तो ये गलत है, ठीक है। फंजाई जो है उनके पास सेल्यूलोज की सेल वॉल नहीं होती है। क्लियर? तो गाइज एक आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर, वो ये है कि जो बच्चे यहाँ पर टर्म टू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, प्लस अगर आप लोगों को चैप्टर वाइज एमसीक्यू सीरीज करनी है, ये जो एमसीक्यू सीरीज मैं आपको करा रही हूँ यहाँ पर, ये एमसीक्यू सीरीज आपको मिल रही है Complete Biology की। इसमें सारी biology के मिलकर मिक्स्ड क्वेश्चंस होंगे जो कि डेली आएंगे। लेकिन कई ऐसे बच्चे हैं जो अभी अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, वो अभी किसी ना किसी चैप्टर के ऊपर हैं और वो उस चैप्टर को ख़त्म कर रहे हैं। तो हर एक चैप्टर को ख़त्म करने के बाद मैं हमेशा कहती हूँ कि आप लोगों को क्वेश्चंस ट्राई करने चाहिए। तो अगर आप लोग चैप्टर वाइज एमसीक्यू सीरीज चाहते हो तो वो मैं ऑलरेडी unacademy पर क्लासेस ले रही हूँ। मेरी ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी यानी कि आज एक बजे दिन में क्लास है ह्यूमन रिप्रोडक्शन के एमसीक्यूज़ की। मैं आपको ह्यूमन रिप्रोडक्शन के एमसीक्यूज़ कराने वाली हूँ, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपके ह्यूमन रिप्रोडक्शन चैप्टर को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। हर एक क्वेश्चन को आपको बहुत अच्छे से समझाने वाली हूँ, तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर यहाँ पर इस, इस क्लास को अटेंड करना। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी और unacademy पर फॉलो ज़रूर कर लेना, क्योंकि लाइव क्लास डेली यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। और आज यानी कि एक बजे की क्लास के बाद शाम को छः बजे भी एक क्लास है जिसमें मैं आपको बायोटेक्नोलॉजी के एमसीक्यूज कराऊंगी। तो ये दो क्लासेस हैं मेरी आज, इसको आप ज़रूर देखना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। ओके, आगे बढ़े, चलो unacademy के प्रोडिजी के बारे में आप लोगों को पता होगा, मैं एक छोटा सा रिव्यू दे देती हूँ। ट्वेंटी थर्ड जैन को ऑलरेडी हो चुका है, आप एनरोल कर सकते हो Singh creations education के कोड को यूज़ करके। ये आपका एक स्कॉलरशिप टेस्ट है, इसका शेड्यूल कुछ इस तरीके से है, ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी, सिक्स्थ फेब और थर्टीन्थ फेब का एग्जाम और बचा हुआ है, ट्वेंटी थर्ड का एग्जाम ऑलरेडी हो चुका है। ठीक है, एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स आपको यहाँ पर मिलेंगे, स्कॉलरशिप्स आपको मिलेंगी, प्लस जो neet 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी यहाँ पर एक बैच स्टार्ट किया गया है जो कि आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प करेगा। 2022 के लिए तो ऑलरेडी मैं पढ़ा रही हूँ, तो डोंट वरी। और 2023 के स्टूडेंट्स जिनका अभी सिलेबस स्टार्ट नहीं हुआ है I guess मेरे चैनल पर, वो यहाँ पर अपने, अ, जो कोर्सेज हैं उन्हें कंप्लीट कर सकते हो, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। ओके सो गाइस, यहाँ पर हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। मिथेनोजेंस बिलोंग टू, मिथेनोजेंस किसे बिलोंग करते हैं? Eubacteria, archaebacteria, dinoflagellates and slime molds. And the correct option here will be Option number B archaebacteria. Methanogens और आर्की बैक्टीरिया जो कि हाई टेम्परेचर में, एक्सट्रीम कंडीशंस में भी क्या कर सकते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं। और इस क्वेश्चन में मैं, मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गई कि अगर मैंने बोला कि रॉन्ग है यहाँ पर स्टेटमेंट कि सेलुलोज की सेल वॉल नहीं होती है, तो किसकी सेल वॉल होती है? एक्चुअल में यहाँ पर काइटिन की सेल वॉल होती है, ठीक है। The cell wall is made up of chitin. चलो आगे बढ़ते हैं और लाइव क्लासेस की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। जो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स हैं, टर्म टू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, उनके लिए ऑलरेडी अच्छी क्लासेस मैंने स्टार्ट की हुई हैं, आप उन्हें ज़रूर देखो, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। आगे बढ़ते हैं। Which one of the following organism is scientifically correctly named, correctly printed according to the international rules of zoological nomenclature and correctly described? चलो, जो मैंने क्वेश्चन में बोला उस तरीके से आप मुझे जल्दी से आंसर बताओ। According to all the rules of the international zoological nomenclature, आपको यहां पर बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। And the correct option here is Plasmodium falciparum. ये एक प्रोटोजोआ है, है ना, जो कि बहुत सीरियस डिजीज क्या करता है, मलेरिया। क्लियर? सही है ये? आगे बढ़े, किस किस का सही था ये बताओ जल्दी से। सही किया ना तुम लोगों ने? वेरी गुड। चलो आगे बढ़ते हैं। Which among the following is not a prokaryote? इनमें से प्रोकैरियोट कौन नहीं है? ऐसे क्वेश्चंस ध्यान से किया करो जहां पर नॉट लिखा हो। Which of them is not a prokaryote? And the correct option here is Saccharomyces. ठीक है, Saccharomyces is not a prokaryote. Examples पे जरूर ध्यान दिया करो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Which one of the following is common to multicellular fungi, filamentous algae and protonema of mosses? इन तीनों में इसमें से कौन से फीचर हैं जो कि कॉमन है? Exactly the mode of nutrition. इन तीनों का न्यूट्रिशन लेने का जो मोड है वो बिल्कुल सिमिलर होगा। Okay, the algae which can be employed as food for human being is, ये एनसीईआरटी की डायरेक्ट लाइन है कि भाई एक ऐसी एल्गे है जिसको as a food human beings use करते हैं, स्पेस में होती है वो, है ना, तो वो कौन सी एल्गे होगी? एग्जैक्टली कॉलेरा। ठीक है, क्लियर? चलो, ये आपने आई गेस एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, डायरेक्ट लाइन है ये। Which one of the following statement about viruses is correct? Virus के बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? बताओ बताओ जल्दी से बताओ बच्चों। I know आप लोगों ने ऑप्शंस पढ़ लिए हैं, आपको सही आंसर पता है, वेरी गुड। I know आपने बिल्कुल सही आंसर किया है, है ना। तो करेक्ट ऑप्शन होगा option number B, virus contain either DNA और आरएनए। ठीक है, दोनों एक साथ नहीं होते, या तो आरएनए होगा या फिर डीएनए होगा। ठीक है, Gymnosperms are also called softwood spermatophytes because they lack. Gymnosperm को हम सॉफ्टवुड स्पर्मेटोसाइट भी कहते हैं बिकॉज उनके पास एक चीज नहीं होती है, एंड दैट इज क्या है जो उनके पास नहीं होगा? Exactly, xylem fibres. That's the main reason वो सॉफ्ट होंगे। They are also known as softwood spermatocyte. Which one of the following pair of animal comprises jawless fishes? देखो एनिमल किंगडम से आपका क्वेश्चन आ गया। यहाँ पर कौन से एनिमल के पेयर हैं जिसमें आपको जॉलेस फिशेस देखने को मिलती हैं? Exactly, lampreys and hagfishes. Okay, अगर इस क्वेश्चन के बारे में नहीं पता था, इस टॉपिक के बारे में नहीं पता, तो एक बार प्लीज एनिमल किंगडम के एग्जाम्पल्स अच्छे से करो। Colostrum, the yellowish fluid secreted by mother during the initial days of lactation, is very essential to impart immunity to the newborn infants because it contains कौन सी एंटीबॉडी या कौन से सेल्स यहाँ पर प्रेजेंट होंगे? Exactly, immunoglobulin A, I G A. ठीक है, ये एक एंटीबॉडी है जो कि कोलेस्ट्रॉम में प्रेजेंट होती है, जो कि मदर के through, through the breast feeding lactation किस तक जाती है? फीटस तक, यानी कि बेबी तक जाती है। ठीक है, Select the animal whose body is cylindrical and is composed of an anterior proboscis, a collar and a long trunk. बताओ, ये थोड़ा आउट ऑफ सिलेबस लग रहा है? आउट ऑफ सिलेबस है नहीं वैसे, बट थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज की जरूरत होगी इस क्वेश्चन को करने के लिए। करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बैलेनोग्लॉसस। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलें। Choose the incorrect statement with respect to an electrical impulse. Electrical impulse के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर गलत यानी कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट को सिलेक्ट करना है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही होगा? हाँ बताओ, जल्दी जल्दी बताओ कौन सा सही होगा। हाँ बिल्कुल सही, option number B, the two way transmission can occur across an electrical synapse. Two way नहीं होगा, only the one way will occur. Okay सही है। वर्ल्ड ओजोन डे आपको याद होगा, मैंने आपको एक पीपीटी दी थी, एक पीडीएफ फाइल प्रोवाइड की थी जिसके अंदर सारे डेज मैंने प्रोवाइड किए थे। ठीक है, मेरे दूसरे चैनल द एच एल अकेडमी पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे New channel की लिंक है, वहाँ पर आपको वीडियोस मिलती हैं। इस तरीके की कई वीडियोस आपको वहाँ पर मिलेंगी, उसे जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करो। फ्यूचर में भी आपको वहाँ पर काफ़ी सारा कंटेंट मिलने वाला है। World ozone day is celebrated on 22 April, option number D. ठीक है, क्लियर है भाई। Global agreement to reduce the release of ODS is, बताओ क्या कहते हैं उस अग्रीमेंट को? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल सुना है, एनसीईआरटी में गिवन है Montreal protocol. Eutrophication of water bodies leading to killing of fishes is mainly due to non-availability of. भाई यूट्रोफिकेशन जो है वाटर बॉडीज की, उसमें क्या होता है, it leads to killing of fishes. भाई फिशेस को मार दिया जाता है, तो वो क्यों मारा जाता है, किस चीज़ की अवेलेबिलिटी कम हो जाती है? ऑक्सीजन। ठीक है, यूट्रोफिकेशन तब किया जाता है जब O2 जो है वो उन फिशेस तक नहीं पहुँच रहा है, स्कार्सिटी हो गई है O2 की, यानी कि ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन वहाँ पर नहीं अवेलेबल है। Which one of the following is an example of ex situ conservation? इनमें से ex situ conservation का एग्जाम्पल क्या होगा? Exactly option number A, sacred grove. ठीक है, सैक्रेड ग्रूव एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है ex situ conservation का। Strobilus is found in, strobilus किस में मिलता है भाई? पाइनस में, इक्विसिटम में, पॉलीट्राइकम में या टेरिस में? जल्दी से बताओ, मैंने अब तो क्वेश्चन भी रीड आउट कर दिया है। सी ऑप्शन, ठीक है, इक्विसेटम में और आपका पॉलीट्राइकम में, इन दोनों में ही आपको स्ट्रोबिलस देखने को मिलेगा। करेक्ट है। I hope आप लोग कोप अप कर पा रहे होंगे इन सभी क्वेश्चंस के साथ, because ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को ना एक तरीके से आपके एग्जाम के लिए प्रिपेयर करेंगे। ठीक है, क्लियर? आप सभी को पता है स्ट्रोबिलस क्या होता है? स्ट्रोबिलस क्या होता है सभी को पता है बच्चों, जल्दी से कमेंट करके बताओ। एक ना आप कह सकते हैं कोन लाइक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, कॉनिफर लाइक स्ट्रक्चर होता है। जैसे कि किसी भी उसमें, ब्रांच में अगर फ्लावर टॉप पर आप देखते हो ना, इस तरीके से ही ये एक स्ट्रक्चर होता है स्ट्रोबिलस। ठीक है, if 20 joule of energy is trapped at producer level, यहाँ पर 20 जूल क्या है, रुकी हुई है, स्टॉप्ड है, ठीक है, स्टॉप है यहाँ पर, then how much energy will be available to peacock as food in the following chain. ठीक है, पीकॉक यहाँ पर है, 20 जूल यहाँ पर है, ठीक है, इस एरिया में 20 जूल जो है आपकी एनर्जी ट्रैप्ड है। अब आपको बताना है पीकॉक तक कितनी एनर्जी पहुंचेगी, बताओ। एग्जैक्टली 0.02, क्योंकि हमने क्या पढ़ा था 10%, ये रूल पढ़ा था ना आपने, तो भाई 20 का सिर्फ 10% ही जाएगा, 20 का 10% कितना हो गया 2%, अब 2 का भी सिर्फ 10% जाएगा 0.2%, अब 0.2 का भी अगर आप 10% लेके जाओगे तो कितना बचा 0.02%। ठीक है, आया समझ में ये? चलो, The extinct human who lived 1 lakh to 40,000 years ago in Europe, Asia and parts of Africa with short stature, heavy eyebrows, retreating foreheads, large jaws with heavy teeth, stocky bodies and lumbering gait and stooped posture was. कौन थे ये? सारी कैरेक्टरिस्टिक्स बता दी और लास्ट में पूछ लिया कौन थे। अब आप कह रहे हो कि मैम हमने तो सिर्फ नाम याद किए थे, ये सब याद नहीं किया था। तो ये जो एमसीक्यू सीरीज है ना, इससे आपको ये समझ में आएगा कि आखिर किस टाइप से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो अब आपको पता लग रहा है कि भाई एवोल्यूशन चैप्टर में से तो इस टाइप से सिर्फ ये आपसे एक तरीके से फ्लो चार्ट नहीं, वो आपसे कैरेक्टर्स को बताकर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, राइट, है ना। चलो अब शाबाश, जल्दी जल्दी बताओ कौन सा आंसर सही होगा। Option number C, option number C बिल्कुल सही होगा, है ना। निएंडरथल ह्यूमन होगा ना, राइट। प्रोनाउंस अगर गलत कर रही हूं तो very sorry, but the correct answer is this one. Metagenesis refers to, बहुत सिंपल, मेटाजेनेसिस का मतलब क्या है? मैंने काफी सारी टेस्ट सीरीज आप लोगों को करवाई है, काफी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी unacademy पर कराए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा मेरी लाइव क्लासेस का। उनके अंदर मैंने कई बार बताया व्हाट डज मेटाजेनेसिस मीन्स, बताओ। एग्जैक्टली, जब आपको किसी भी स्पीशीज के अंदर किसी भी फॉर्म में अगर आपको ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक जनरेशन के बाद दूसरी जनरेशन अगर फॉलो हो रही है, that is known as metagenesis. ठीक है, तो जब किसी भी ऑर्गेनिज्म में असेक्सुअल और सेक्सुअल फेज में आपको ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन देखने को मिले, that will be known as metagenesis. बहुत सिंपल एक्सप्लेनेशन इस वर्ड का, ठीक है। The most widely distributed connective tissue in the body animal is, बताओ सबसे ज्यादा widely distributive connective tissue animal की बॉडी में कौन सा होता है? Option number A areolar tissue, ठीक है, option number A areolar tissue. Which of the following features is not present in the phylum Arthropoda? Arthropoda में इनमें से कौन सा फीचर है जो प्रेजेंट नहीं होगा? नॉट पे फोकस किया करो। अगर नॉट आ जाता है ना किसी में भी, तो अपने neet के एग्जाम में भी उस नॉट वर्ड पे ना ऐसे अपने पेन से इस तरीके से कर लेना या सर्कल लगा देना, ताकि आप जब क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, आप जब क्वेश्चन के आंसर को सोच रहे हो, तो ये दिमाग में रख करके सोचो कि मुझे ये पता करना है कि इनमें से क्या चीज़ नहीं इंक्लूडेड होगी, ठीक है। And the correct option here will be option number D, parapodia, ठीक है, क्लियर। पैरापोडिया फीचर नहीं है यहाँ पर, किसका? फाइलम आर्थ्रोपोडा का।
All are key evolutionary advances of flatworms except bilateral symmetry, organ level body organization, cephalization या वन वे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। यहाँ पर सभी के सभी एवोल्यूशनरी एडवांस यानी कि फ्लैटवॉर्म किस तरीके से एवोल्यूशन के अंदर गए वो इनका एग्जाम्पल है, लेकिन एक यहाँ पर उसमें इंक्लूड नहीं होगा, वो है वन वे डाइजेस्टिव ट्रैक्ट। ये एवोल्यूशन वाले फॉर्म में इंक्लूडेड नहीं है। Cycas possesses two cotyledon but it is not dicot. देखो साइकस एक ऐसा प्लांट है जिसके पास आपको दो कॉटिलेडन मिलेंगे, करेक्ट है, लेकिन फिर भी दो, देखो मोनोकॉट मतलब एक कॉटिलेडन, डाइकॉट मतलब दो कॉटिलेडन्स, लेकिन साइकस के अंदर एक्सेप्शन ये है कि उसके पास दो कॉटिलेडन्स होते हैं लेकिन उसको फिर भी हम डाइकॉट नहीं बोलते हैं। क्यों? Because, because of compound leaves, naked seeds, circinate, uh, ptysis या फिर monocot like stem. Exactly circinate ptysis, ठीक है। एक सेकेंड बच्चों, हाँ, which of the following is not stem modification? इनमें से स्टेम मॉडिफिकेशन कौन नहीं है? पढ़ा होगा आपने, नॉट पे फिर से एक सर्कल कर देते हैं जिससे आपको याद रहे कि भाई स्टेम मॉडिफिकेशन इनमें से कौन सा नहीं है। Exactly tendrils of cucumber, all of them are stem modification except tendrils of cucumber. Clear है बच्चों? आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो ना तो आप मुझसे पूछ सकते हो। इनफैक्ट आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में भी कमेंट कर सकते हो। आपको इससे सबसे ज्यादा हेल्प क्या मिलेगी बताओ, क्या हेल्प मिलेगी? आपको क्वेश्चन समझ में आएँगे, ठीक है। आप लोगों को ये समझ में आएगा कि आखिरकार हम जो क्वेश्चंस कर रहे हैं वो क्वेश्चंस आखिर किस तरीके से neet के एग्जाम में फॉर्म होके आ सकते हैं, किस तरीके से उनकी लैंग्वेज चेंज हो सकती है। अगर मैं यहाँ पर कह रही हूँ कि टेंड्रिल्स ऑफ क्यूक्यूम्बर स्टेम का मॉडिफिकेशन नहीं है, तो मैं आपको ये भी बता रही हूँ कि वो किसका modification, they are a, they are a modification of leaves, ठीक है, लीफ का मॉडिफिकेशन है वो। Companion cells are closely associated with trichomes, guard cell, sieve elements या vessel elements. Exactly, sieve elements, क्योंकि साथ में काम करते हैं, है ना। The term polyadelphous is related to, पॉलीएडेल्फस टर्म किससे रिलेट करता है, मतलब किसके साथ आएगा, किसमें फीचर करेगा ये? कैलिक्स, गाइनोशियम, एंड्रोशियम या कोरोला? कोरोना मत समझना, है ना, नाम मत बदनाम करना, लेकिन बताओ। वैसे बहुत बड़ा हिंट बोल दिया मैंने ये, ऑप्शन नंबर डी कोरोला। ठीक है, सही निकला? किस किस का सही आया है आंसर बताओ भाई। देखो मुझे पता लग रहा है तुम लोग अच्छे से परफॉर्म कर रहे हो, है ना, और नहीं भी कर रहे हो वो भी पता लग रहा है, तो अपना अपना स्कोर नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करना। The ploidy level of integument and antipodal cell of plant respectively is, जो प्लॉइडी लेवल होता है ना कि भाई हैप्लॉइड है या डिप्लॉइड है, वो इंट्यूगमेंट का अलग से, एंटीपोडल सेल का अलग से, एक प्लांट के अंदर क्या होगा बताओ? कौन हैप्लॉइड होगा और कौन डिप्लॉइड होगा, या फिर दोनों ही हैप्लॉइड होंगे या दोनों ही डिप्लॉइड होंगे? Option number C, right. Integument जो है वो आपका कैसा होता है, डिप्लॉइड होता है, ठीक है। और आपका एंटीपोडल सेल कैसे होते हैं, हैप्लॉइड, यानी कि एन कंडीशन, और ये आपका टू एन कंडीशन, ठीक है। टू बना देते हैं वरना काफी बच्चे बोलेंगे मैम वो एम लग रहा था, ठीक है ना। एक सेकेंड, चलो टू एन, अब क्लियर है। लास्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। Non albuminous seed is produced in, non albuminous seed किसमें प्रोड्यूस होता है? मेज, कैस्टर, वीट या pea? Exactly, non albuminous seed जो है वो आपका प्रोड्यूस होगा पी के अंदर, राइट। वाई? किसी को आंसर पता है इसका? नॉन एल्ब्यूमिनस सीड का मतलब क्या होता है? जिसमें एंडोस्पर्म कंप्लीटली यूज होता है बाय द एम्ब्रियो, ठीक है। सीड के मैच्योरेशन से पहले एंडोस्पर्म कंप्लीटली यूज हो जाएगा, उसे कहते हैं नॉन एल्ब्यूमिनस सीड, ठीक है। क्लियर? जैसे कि पी में होता है, बीन में होता है, मस्टर्ड में होता है। और अगर मैं एल्ब्यूमिनस सीड की बात करूं तो इनके अंदर एंडोस्पर्म कंप्लीटली यूज नहीं किया जाता है एम्ब्रियो के द्वारा, तो कुछ पोर्शन बच जाता है सीड के अंदर, जैसे कि कोकोनट में आपने देखा होगा, आपने मेज के प्लांट में देखा होगा, है ना। क्लियर है ये चीज़? So thank you so much. I hope आप लोगों को ये सीरीज़ पसंद आएगी। आज हमारा पहला दिन था, फर्स्ट क्लास थी। आपको जैसा भी लगा हो आप प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। I will try to improve according to your reviews. आप लोग जैसे रिव्यूज़ दोगे उसके अकॉर्डिंग मैं इंप्रूव ज़रूर करूँगी।
प्लस आपके लिए और भी बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ पर आने वाले हैं। और अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देख ली है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरी unacademy की लाइव क्लासेस प्लस मेरे New channel का लिंक मिल जाएगा, जहाँ पर आपको केमिस्ट्री की शॉर्ट वीडियोस भी ज़रूर देखने को मिलेंगी। काफ़ी बच्चे हैं जो मुझसे कह रहे हैं मैम केमिस्ट्री पढ़ाओ या फिर केमिस्ट्री की क्वेश्चंस कराओ, तो वो आपकी प्रॉब्लम मैंने सॉल्व कर दी है मेरे new channel the H L academy पर। आपको केमिस्ट्री की शॉर्ट वीडियोज़ अब से डेली मिल जाया करेंगी। प्लस क्लास ट्वेल्थ के टर्म टू की जो रिविजन है, टर्म टू के जो जो आपके चैप्टर्स एक्सप्लेन करने का टाइम है वो मैं आपको यहाँ पर करने वाली हूँ। तो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। With that's it, thank you so much, have a good day, bye bye.